नमसकर दोस्तों, आपको पता होगा 1857 के रिवर्ट से पहले भी सीवील और ट्राइबल अप्राइजिंग्स होई थी उन ट्राइबल अप्राइजिंग्स और सीवील अप्राइजिंग्स से भी काफी सारे कुश्चन्स बनते हैं इस वीडियो में उनी सारे टॉपिक्स को कवर करेंगे इस टॉपिक्स से सीविल सर्फिस में भी काफी सारे कोश्चन आये हुए हैं और आते रहते हैं NDS, EDS और जितने भी different exams UPSC के द्वारा लिये जाते हैं उन सारे exams के कोश्चन को भी देखेंगे सबसे पहले ये civil uprising का मतलब क्या होता है वैसे तो civil का मतलब हर वो चीज होती है जो defense और military से ना जुड़ी हुए बट हम लोग civil uprising के अंदर बहुत सारी different type of rebellions और uprising पर बात करेंगे जैसे जमिंदार्स के, landlords के, South India के अंदर, polygards के different type of military groups के बारे में भी बात करेंगे आए स्टार्ट करते हैं, one of the first uprising या revolt, सन्यासी revolt के बारे में time period पर आपको focus करना है, 1757 में प्लासी का यूद्ध हुआ और इसी के कुछ सालों के बाद, लगभग 1763 में ये revolt देखने को मिला अब जैसा कि नाम से पता चाल रहा है, सन्यासी, सो इस सन्यासी revolt में क्या हुआ, एक्चुली, देखें, 1770 के असपास, बंगाल में काफी फेमाइन की situation देखने को मिली, काफी economic condition खराब हो गई और भुकमरी भी काफी बढ़ गई उस टाइम पे, सो वहाँ पे सुरुवाती दोर पे किसान और उसके बाद फिर काफी सारे large number of सन्यासी ने उन्हें जोइन किया, और बहुत सारे अन्य ग्रूप, जैसे छोटे जमिंदार हो गए, disbanded soldier, जो पहले soldier थे बट उन्हें disband कर दिया गया, गरीब लोग भी जुड़ते गए इस revolt के अंदर, अब इन्होंने क्या क्या, कंपनी के फैक्टरीज को रेड किया, ट्रेजरीज को लूटा, कंपनी फोर्से से लड़ाईया की, अब Warren Hastings जो की उस टाइम के गवर्नर जनरल थे, उसने काफी परियास के बाद, इस सन्यासी रिवोल्ट को दबाया, अब इसे फकीर rebellion भी बोलते हैं, फकीर विद्रो के नाम से भी जाना जाता है, और हिंदू मुसलिम की unity देखने को मिली, इस revolt के अंदर, अब ना बात कर लेते important leaders के बारे में, देखें ये जो रिवोल्ट हैं, इनमें mainly जब भी question बने हैं, तो इस बात से बनते हैं, कि इसके important leader कौन से थे, और place कौन सा था, किस जगा पर ये revolt देखने को मिला, और एक brief time period, बस ये तीन चीज़ ही आपको पढ़नी है, तीन चीज़ ही अगर आप ध्यान रख लेंगे, तो आपके सारे question हो जाएंगे, तो इसके important leaders कौन से थे, सबसे पहले मजनू साह, या फिर मजनूम साह, ये दोनों ही नाम आपको पालावा, सन्यासी revolt में participate करने वाली देवी चोधरानी के बारे में भी, उन्होंने अलग से एक novel लिखा है, देवी चोधरानी जिस novel का नाम है, और उसमें बताया है, कि किस तरह से early resistance में भी, woman का काफी बड़ा रोल था, और woman के रोल को recognize करवाया, तो हमारा जो बंदे मातरम है, वो आनन्द मट का ही एक script है, आनन्द मट से ही लिया गया है, ठीक है, किस ने लिखा बंकीम चन चटो पाध्या ने, और ये किस पे based है, सन्यासी revolt पे, बहुत सारे question इस topic से बने है, कि किस revolt पे based था, लिख लिजे, सन्यासी revolt पे based है, और इससे आप एक बात का और अन्दाजा लगा सकते हैं, कि आनन्द मट काफी पहले लिखी गई थी, so now वंदे मातरम जो है, वो 1875 में ही लिखा गया था, but 1882 में, जिस येर में आनन्द मट प्रकासित हुई, उस येर इसे include कर लिया गया, right आनन्द मट के अंदर, वंदे मातरम को, now अब नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट है हमारे पास पाइक का रेबेलियन, so पाइक्स कौन थे, ओडिसा में पाइक्स जो है, वो ट्रेडिसनल लेंडेड मिलिसिया होते थे, यानि वो food soldier जीने बोला जाता है, और ये rent free land tenure को enjoy कर और इस rebellion को lead किसने किया, बक्सी जगबंदू बिद्याधर ने, ये नाम बहुत important है ये नाम, अगर question बनेंगे तो इसी बात पर बनेंगे, अब ये जो है, वो खुर्दा के राजा के military chief of forces थे, so mainly rebellion के पीछे जो reason थी, वो 1814 में क्या हुआ, जगबंदू, बक्सी के ancestral estate, जो की किला रोरंग था, उसे company, East India Company ने ले लिया, और इन्हें penury basis पे, मतलब जो इन्हें, इनकी salary थी, वो इससे खतम हो गई, so मुकुंद देव के support से, जो की last राजा थे खुर्दा के, और बाकी जमिंदारों की मदद से, बक्सी जगबंदू बिद्याधर ने, rebellion को lead किया, और East India Company के forces को काफी समय तक रोक के रखा, और इसी revolt को PICA विद्रो के नाम से जाना जाता है, so आईए one by one करके question करते हैं, और उसके बाद जितने भी concept होंगे, वो साथ के साथ करते हुए चलेंगे, which one of the following revolt was made famous by बंकिमचन चैटर जी in his novel आनन्द मत, आनन्द मत में बंकिमचन चैटर जी के द्वारा किस revolt को famous किया गया, भील अप्राइजिंग, रंगपूर और दीनापूर अप्राइजिंग, विष्नुपूर और विर्भूम रेवेलियन या सन्यासी रेवेलियन, सो ये हमने देखा फर्स्ट में ही, कि सन्यासी रेवेलियन जो है, इसी के basis पे इन्होंने आनन्द मत लिखा है, और ये सन्यासी रेवेलियन को famous किया गया, रेवेलियन जो है, वो नील विद्रो जिसे हिंदी में बोलते हैं, वो किस से जुड़ा हुआ था, यानि पीजएट जो है, वो इंडिगो उगाना नहीं चाहते हैं, लेकिन उन्हें force किया गया, यानि पीजेट जो है, वो इंडिगो उगाना चाहते हैं, बट उन्हें force किया गया, उस price पे जो price unacceptable नहीं था चोथा बोला गया protest movement that carried an indigo colored flag यानि एक ऐसा movement था जिसमें indigo color का flag carry करना था आईए indigo revolt के बारे में briefly समझ लेते हैं indigo revolt का time period 1859 से लेकरके 1860 का है ठीक है अब location देखिए बंगाल का location है उस time पे जो indigo planters थे जो कि Europeans होते थे वो local peasants को जो local किसान होते थे उन्हें बहुत ज़्यादा exploit करते थे उनका social करते थे क्यों क्योंकि वो force करते थे कि आपको indigo ही उगाना है उन लेंड्स पे और जो indigo है वो उसकी जो price है वो rice और जो normal paying crop थी उसके मुकाबले कम होती थी अब वहाँ पे जो European planters थे वो किसानों को इस बात के लिए भी मजबूर करते थे और different type of fraudulent contract sign करवा लेते थे ऐसे contract जिनके बारे में खुद किसानों को जानकारी नहीं होती थी और बहुत ही बुरे तरीके से उनका social किया जा रहा था सो यहाँ पे 1859 में ये पीजेंट्स का एंगर जो है वो निकल करके सामने आया दिगंबर विश्वास और विश्णू विश्वास के अंडर ये नादिया डिस्टिक के थे और इन्हों ने ये डिसाइड किया कि अब हम इंडिगो को ग्रो नहीं करेंगे उस टैम पे जो किसान है वो रेंट स्ट्राइक पे गए और बोले कि नहीं जितने भी रेंट्स बढ़ाये जारे वो बढ़े हुए रेंट्स अमलोग नहीं देंगे धीरे धीर उन्होंने लीगल मसीनरी का भी परियोग करना सीख लिया वो समझ गये कि हमारे राइट्स क्या है फाइनली नवंबर 1860 में गवर्नमेंट ने इंडिगो कमीशन को एपोइंट किया ताकि वो इंक्वाइर कर सके कि इंडिगो कल्टिवेशन से रिलेटेड चीज़े सही चल रही है या गलत चल रही है और इसी रिकमेंडेशन के बेसिस पे गवर्नमेंट ने एक नोटिफिकेशन जारी किया और कहा कि जो किसान है रेओट्स जो है उन्हें मजबूर नहीं किया सकता इंडिगो उगाने के लिए और जितने भी डिस्प्यूट्स होंगे जितने भी इंसे रिलेटेड विवाद होंगे वो लीगल मसीनरीज के द्वारा सॉल्व किये जाएंगे इंडिगो रेबेलियन जो है वो किस से जुड़ा हुआ था इंडिगो उगाना नहीं चाहते थे क्योंकि उन्हें सही रेट नहीं मिलता था और उन्हें फोर्स भी किया जा रहा था इसका आंसर क्या बना ओप्सन नमबर A नेक्स्ट कोईशन देखे बोला जा रहा है मोपला रेबेलियन जो कि 1921 में ब्रोक आउट हुआ किस रीजन में ब्रोक आउट हुआ असम में केरेला में पंजाब में बंगाल में यह हमें चार ओप्सन दिये गए है सो ना बात करते हैं मोपला अप्राइजिंग की रेवेन्यू डिमांड में जब हाइक हुआ फिल्ड साइज को रिड्यूस करने की कोशिज की गई तो उस टाइम पे माला बार रीजन में जो कि केरेला में है वहाँ पे मोपला रेबिलियन देखने को मिला हाला कि एक और सेकेंड मोपला प्राइजिंग भी हुई थी 1921 के टाइम पे जब नोन कोपरेशन मुवमेंट और खिलापद मुवमेंट चल रहा था तब सो रीजन कोन सा था केरेला वाला माला बार कोश्ट सो फिर इसका आंसर क्या बन गया हमें पूछा गया था मोपला रेबिलियन जो की 1921 में ब्रोक आउट हुआ था किस रीजन में में मेंली ट्राइबल ग्रूप्स है सो देखे क्या हुआ था इस अप्राइजिंग के पीछे जो राजा थे पाराहाट के उन्होंने होर ट्राइबल को और्गेनाईज किया 1827 तक ये रिवोल्ट कंटिनू रहा बाद में होर ट्राइबल को सब्मिट करने के लिए फोर्स कर दिया गया उसके बाद हाला कि दो-चार सालों बाद 1831 में फिर से ये रेबेलियन ब्रोक आउट हुआ और इस बार जोइन किया गया छोटा नागपूर के मुंदाज के द्वारा अब देखे 1899 और 1900 में मुंदा जो है जो की साउथ राची जो की जारकन की राजधानी है उसके बिर्सा मुंदा के नेतरित में मुंदाज ने रेबेलियन किया उल्गुलान जो है वो सबसे सिग्निफिकेंट ट्राइबल अप्राइजिंग माईनी जाएगी उल्गुलान जो हैवो मुंदारी भाषा का सब्द है उल्गुलान का मतलब होता है The Great Tmult यानी असंती वाले सिच्वेशन रिवोल्यूसन वाली सिच्वेशन राइट, सो ये उल्गुलान वर्ड जो है वो काफी फेमस हो गया और उसके बाद उल्गुलान ट्राइबल अप्राइजिंग को कहा जाने लगा अब यह पीरियड भी आप देख लिए 1860 से 1920 बट यह स्पेसली 1900 वाला इयर जो है वो उल्गुलान से रिलेटेड है सो हमने देखा कि उल्गुलान डिवोल्ड जो है वो बिर्सा मुंडा से संबंदित है सो इसका अंसर फिर क्या बना option D अब अगर आप UPSC Civil Services 2020 के question को देखेंगे exactly यह question पूछ लिया गया था कि भारतिय इतियाज के संदर में उल्गुलान यानि The Great Tumult किस से जुड़ा हुआ है 1857 के रिवोल्ड से मपिला रिवेलियन से इंडिगो रिवोल्ड से या विर्सा मुंडा के रिवोल्ड से तो इसका अंसर है of course option D विर्सा मुंडा रिवोल्ड ओफ 1899 से लेकर के 1900 तक तो इसका अंसर फिर क्या है option D तो आप देख रहे हैं even Civil Services में भी question repeat होते है previous year question से हाला कि यह बहुत difficult question नहीं है क्योंकि अल्रेडी सारे books में यह cover किया हुआ है बट फिर भी अगर हम PYQ को अच्छे से कर लेते हैं दो चार बार revise कर लेते हैं तो फिर exam में हम 100% confident होके mark कर सकते हैं तो अगर आप देखेंगे तो यह question बहुत बार repeat होता है अक्सर ही repeat होता देखें अभी यह हाली में जो exam हुआ था CDPO का BPSC के दोरा इसमें भी पूछा गया था कि उल्गुलान मुवमेंट को किसने start किया था यहाँ पे हमें option दिये गए कानू मुर्मू, रूपा नायक, बिरसा मुंडा और जोरिया भगत इसका अंसर फिर क्या है option C, बिरसा मुंडा हमने देखा कि यह बिरसा मुंडा के नेतरित में उल्गुलान मुवमेंट जो की दग्रेट ट्यूमुल्ट के नाम से जाना जाता है इससे start किया गया देखें यहाँ पे भी पूछा गया है कि मुंडा रिवोल्ट के नेता कौन थे तो अभी हमने बात की इस पर बिरसा मुंडा अभी हम लोग सीधो, कानो और तिलका मांजी के रिवोल्ट को भी देखेंगे इसका अंसर क्या है? option B, बिरसा मुंडा दोस्तो बिरसा मुंडा को धर्ती आबा और भगवान के नाम से भी जाना जाता है तो हमसे यही पूछा गया था कि which tribal leader also known as धर्ती आबा तो इसका अंसर फिर क्या होगा? option D, बिरसा मुंडा next बहुत important rebellion है, संथाल rebellion time period पे focus कर ये 1857 से 1857 के revolt से लगभग एक दो साल पहले ये start हुआ 1855 से लेकर के 1860 1856 तक संथाल tribal group का continuous operation हो रहा था यानि बहुत ही Britishers के द्वारा सोसंड किया जा रहा था, जो की agriculture people थे, तो वो राजमहल hill में settled, जो की plain area है वहाँ पे settle होने के लिए चले गए अब इससे संथाल rebellion ब्रोक आउट हुआ जो money lender है वो support में आगे police के, joint the जमिंदार to subject the prison to oppressive extension and dispossession of land, इसके कारण dispossession of land हुई, अब जो rebellion है वो anti British movement के रूप में किसके नेतित में turn out हुआ सीधो और कानू, आदेखे जारगंड के अंदर सीधो बोलते हैं यहां books बगेरा में सीधो लिखा रहता है बट इनका original नाम सीधो है सीधो और कानू के नेतरित में यह start किया गया, जो कि दो भाई थे संथाल ने proclaim किया, कि company rule को end करना होगा, और फिर यह anti British movement के रूप में देखने को मिला हाला कि rebellion को suppress कर लिया गया बट इसकी बहुत ज़्यादा significance है क्योंकि यह 1857 से पहले का revolt है 1857 से पहले का rebellion है themes in Indian history के part 3 में संथाल rebellion के बारे में भी दिया गया है सो आई वहां से भी कुछ missing point जो उस book में नहीं cover है वहां से इसे cover कर लेते है सो जैसा कि मैंने बताया था कि बहुत सारे संथाल को उनके area से dispossess कर दिया गया था हटा दिया गया था और संथाल को land दिया गया था राजमहल के foot hills में 1832 में क्या हुआ इस year पे ध्यान दिजिए ये 1857 से पहले की बात की जा रही है 1832 में इन्होंने a large area of land was demarkated as the meane co right the meane co के रूप में बहुत बड़ी area को इन्होंने अलग से demarkate कर लिया और इसे declare किया गया कि ये जो land है वो संथाल का है और यहां पे they were to live within it यहां पे ये रहेंगे और प्लो एग्रिकल्चर और जो भी उनके जमीन से जुड़ेवे काम है उसे करेंगे और यह settled peasants बन गए जो संथाल को land grant दिया गया उसमें इन्होंने make sure किया कि जो one tenth of the area है उसे clear करना है और cultivate करना है first ten years के अंदर में चुकि यह boundary wall से घिरा हुआ था यह बाहरी दुनिया से भी separate था और settled agriculturalist of the plain and the pahadias of the hill so enclosed होने के कारण यह हर तरह से separated था जैसा कि हमने देखा था 1832 में क्या हुआ संथाल ने अलग से area occupy किया दमीने कोह के नाम से बट इन्होंने जल्दी ही देखा कि यह जो area इन्होंने occupy किया है यह इनके हाथों से फिसलता जा रहा है estate जो है वो बहुत ही ज़्यादा heavy taxes लगा रही है संथाल जो इन्होंने land clear किया है उस land पर money lender यह word भी आप focus कर लिजए क्योंकि keyword से civil service में question अक्सर आते है decoos money lender को दीकूज बोल जाता था वो काफी ज़्यादा high rate of interest charge कर रहे थे और इसके बदले में बहुत सारे इन्हें problems हो रही थी अब देखे 1850s तक संथाल को लगने लगा कि अब वो समय आ गया है कि हमें जमिंदार के against rebel करना पड़ेगा सो इन्होंने फिर क्या किया देखे यहाँ पर आपको ध्यान देना है rebel against जमिंदार, money lender and colonial state ठीक है man rebel हुआ वो जमिंदार, money lenders और colonial state के खिलाब हुआ finally जब संथाल revolt खतम हुआ 1855 के बाद 1856 में तो संथाल परगना को create किया गया संथाल परगना जो है वो भागलपूर और विर्हूम डिस्टिक को combine करके बनाया गया था so finally संथाल परगना को create किया गया और इसके बाद कुछ नियम बनाया गया संथालों के support में जैसे जो संथाल की जो tribal land होगी वो सिर्फ संथाल को ही transfer की जाएगी now civil services 2018 का question करते है बोला गया संथाल अपराइजिंग के हो जाने के बाद colonial government ने कौन कौन से measure लिये एक संथाल परगना नाम की territory को create किया गया so हमने देखा था कि दो डिस्टिक को मिला करके संथाल परगना बनाया गया था दूसरा बोला गया या illegal कर दिया गया हमसे correct statement पूछा गया था तो option C, both 1 and 2 is correct यह next देखिए, NDA 2020 का पूछा गया question है बोला जा रहा है, what was दमीने को in राजमहल एरिया राजमहल एरिया में दमीने को क्या था so हमने देखा था कि संथाल के दोरा एक large land को demarkate किया गया था इसका answer फिर क्या बना option A a large area of land demarkated and declared to be the land of संथाल इन्हें संथाल का land बताया गया और इसी area को दमीने को के नाम से जाना गया यही question CDS 2019 में भी पूछा गया था बोला जा रहा जो दमीने को create किया गया था created by the British to settle which one of the following community किस community को settle करने के लिए संथाल, मुंडा, ओराओं या स्वारा सो हमने देखा कि यह संथाल rebellion से जुड़ा हुआ और संथाल community को settle करने के लिए किया गया यही इसी type का question NDA 2021 में ही पूछा गया बोला जा रहा है in which one of the following year यानि किस साल में British ने demarkate किया large area of land दमीने को के नाम से ताकि संथाल को settle करवा जा सके 1810 में 1793 1885 या 1832 सो मैंने आपको बताया था संथाल rebellion 1855 में क्योंकि 1857 के revolt से 2 सालों पहले हुआ था तो यह तो 1857 के बाद की बात की जारी है यह तो काफी पहले की बात है यह भी काफी पहले की बात है नेक्स कोश्चन देखिए बोला जा रहा है कि संथाल rebellion को lead किस ने किया सो हमने देखा था संथाल rebellion को lead किस ने किया था सीधो और कानू दो ब्रदर्स ने सो option A is correct नेक्स हम लोग बात करते है कूका मुवमेंट की कूका मुवमेंट को 1840 में फाउंड किया गया भगत जोहर मल के द्वारा और इसके एक और major leader थे बाबा राम सिंग ये दो नामा प्याद रुकिये इन से question बनते है भगत जोहर मल और बाबा राम सिंग अब देखिए इनकी जो major significance थी caste system का बोलिशन करना और जो six में discrimination हो रहे थे बुला जा रहा है पहाड़िया rebellion राजमहल hills में 1778 में ब्रोक आउट हुआ नेक्स्ट देखिए चुवार अप्राइजिंग के बारे में चुवार अप्राइजिंग जोह बंगाल के मिदनापूर और बांकुडा जिले में फैला फेमाइन और economic distress यह सारे reasons थे चुवार अप्राइजिंग के अगर बात करें most significant leader की तो वो दुर्जन सिंग थे जिसे दुर्जोल सिंग भी कहीं कहीं आप पढ़ सकते हैं और यह 1798 में अपने चरम पे था next important tribal revolt है वो उसका नाम है coal mutiny coal mutiny 1831 में mutiny हुई अब देखे कोल जो है coal tribal group छोटा नागपूर के inhabitants है छोटा नागपूर जो की जारकन के area में manly combine करता है रांची, सिंगभूम, हजारी बाग, पलामू इन सारे district को combine करता है so basically 1831 में क्या हुआ काफी large scale large scale में land transfer हुए coal peoples के जोरा coal papers से land transfer हिंदू, सीख, मुस्लिम फार्मर और money lender को किया गया और काफी oppressive और heavy taxes लगाय जा रहे थे इस वज़ा से बुधो भगत के नेतरित में 1831 में coal mutiny देखने को मिला ये question देखिए which of the following is not correctly match कौन सा correctly match नहीं है मोपला Revolt केरिला में हमने देखा बिल्कुल सही कूका Revolute पंजाब में ये भी सही कोली Revolute महराष्ट में ये भी सही चुवार Revolute जो है मैदपरदेस में नहीं बंगाल में था हमने देखा band कूरा district मैं इसा answer फिर क्या बन गया अहोम गोमधर कुमर ये भी सही है चोथा बोला गया नायक टाना भगत नहीं टाना भगत आंदोलन जो है वो जारकंड के अंदर 1914 में शुरू हुआ था और बिर्सा मुंडा के आंदोलन का ही extension इसे माना जाता है जबकि नायक जो है लक्षमन नायक बेसिकली इनका नाम था और ये ओडिसा के अंदर का रेबेलियन था सो हमें इनकरेक्ट पैर पुछा गया था तो option D हापे इनकरेक्ट है now next question देखिए बोला जा रहा है कि कौन सा पैर इनकरेक्टली मैच है रामोसी अप्राइजिंग चितूर सिंग के अंडर में क्या गया हाँ ये बिल्कुल सही है हम अभी देखेंगे इसे दूसरा बोला गया संथार रेबेलियन बिर्सा मुंडा नहीं मुंडा रेबेलियन बिर्सा मुंडा के नेतरित में क्या गया था संताल रेवेलियन जो है वो दो ब्रदर्स है सीदो कानू असल में ये चार ब्रदर्स थे बट दो जो है वो मेंली प्रोपगेट किया नहोंने सीदो कानू, चांद और भहरोव ये चार भाई के नाम थे सो इन्होंने संताल रेवेलियन को स्टार्ट किया था, यह गलत है, क्योंकि incorrectly pair पूछा गया था, और बिर्शा मुंडा का तो मैंने बता ही दिया है, उल्गुलान, या दा ग्रेट यूमुल्ट आप जिसे कहते हैं, मुंडा रेबेलियन, तीसरा है रंगपूर अप्राइजिंग, यह सही है, दीरिज नरायन के नितित में किया गया था, चोथा बोला गया, कोल अप्राइजिंग, हाँ कोल अप्राइजिंग भी बिलकुल सही, 1831 में बूदो भगत के नितित में किया गया था, नेक्श देखे, बोला जारा, दा रिवोल्ट ओफ खासीज, अगेंस्ट दा बिर्टिस वाज लेड बाई, यानि खासी के खिलाफ रिवोल्ट जो है, वो खासी का जो रिवोल्ट है बिर्टिस के खिलाफ, किसके द्वारा लेड किया गया, सुरेंदर राइ, टीटू, मीर, विर्सा, मुंडा या तिरोध सिंग, सो आपको पता होगा, गारो, खासी और जैन्तिया जो है, वो तीन हीली रीजन मेघाले में है, और यहीं पे खासी अप्राइजिंग्स हुई, खासी अप्राइजिंग्स 1830 के आसपास, तीरोध सिंग या तीरत सिंग के नितित में हुई, तो तीरत सिंग के नितित में खासी अप्राइजिंग देखी गई और लाज नमबर ओफ आउटसाइडर जिसमें इंग्लिस मेन भी इंक्लूडेट थे उनके खिलाफ ये और्गिनाइज किया गया था तो हमसे पूछा गया था कि खासी रिवोल्ड जो है वो बिरिटिस सर्स के खिलाफ किसके दवार ओर्गिनाइज किया गया तो अनसे फिर क्या होगा तीरत सिंग या तीरत सिंग नेक्स्ट कोश्चन देखिए बुला गया है हमें रिवेलियन दिया गया और उसके येर के साथ मेच करना है कौन सा करेक्टली मेच नहीं है ये पूछा गया संताल रिवेलियन 1855 बिल्कुल सही है ये कोल रिवेलियन हमने देखा 1831 में हुआ था ये भी सही है खासी अप्राइजिंग्स भी 1829 में हाँ ये मैंने आपको बताया था कि 1830 के आसपाथ तो ये भी सही है अहोम रिवेलियन 1815 में नहीं अहोम रिवेलियन 1815 में ना होकर के 1828 से लेकर के 1833 तक असम वाले रिजन में चला था सो हमें not correctly में पूछा गया तो इसका answer फिर बन गया option D next question देखिए बोला गया है 1844 में गड़करी अप्राइजिंग्स किस जगा देखने को मिली कोलापूर में पूरा में एहमद नगर में या नासिक में सो 1844 में गड़करी रिवोल्ट या गड़करी अप्राइजिंग्स महराष्ट के कोलापूर रीजन में देखने को मिली गड़करी एक हैरेडिटरी मिलिटरी कलास है उन्होंने अनिम्प्लोइमेंट और एगरेरियन गिरिवांसेज के खिलाफ ये रिवोल्ट या अप्राइजिंग्स की ठीक है तानसर फिर क्या कोलापूर ओप्सन A is correct here यहां पर हमने 1857 से पहले जितने भी सिविलियन और ट्राइवल मुवमेंट ट्राइवल रिवोल्ट हुए थे वो सारे कवर कर लिये हैं अगर यह वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर यह वीडियो आपको पसंद आई है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए थेंक्यू सूमज